कि हलो फैंस बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में मैं डिसक्स करूंगा एससी सीपीओ के लिए कुछ रियल प्रीवेसर क्वेश्चेंस और यह क्वेश्चेंस ना के बल सीपीओ एक्जैम के लिए बलकि इस वीडियो क्लास हिंदी में रहेगा यह पार्ट टू है और इसके पहले का जो पार्ट वन है भी मनें अप्लोड कर दिया तो इसको आप जरूर देखें और पूरा वीडियो क्लास आप एंड तक देखिए क्योंकि काफी सारी ट्रिक्स में इसमें आपको बताऊंगा और इन ड्रिक्सी, CHSR में भी कई बर आया है यह तो अब यहां पर देखिए, यह है फर्स्ट वर्क यह है सेकिंड वर्क तो एक काम खतम होने के बाद एक काम का खतम होना हम बताते हैं having प्लस वी-3 से ठीक है having प्लस वी-3 जिसको हम बोलते है perfect participant तो इसमें आपका having completed आएगा ठीक है having completed perfect participant बोलते हैं और यह indicate करता है फिनिस्ट एक्टिविटी को पास्ट में फिनिस्ट एक्टिविटी को तो कई बर आ चुका है यह सभी एक्जैम्स में ठीक है तो थार्ड इसका सही आंसर होगा अब देखिए यहां पर यह फिलिंदा ब्लैंक्स का एक कॉस्चन है इसका मतलब यह है कि जैसे जैसे वीकेंड पास में आता गया सरड़े संड़े संड़े वैकेशन होता है चुट्टी होती है सारे लोग एंजोई करते हैं ठीक है तो उसमें बात हो रही है यह इसकी आपको सेम ऐसे ही कुश्चन्स देखने को मिलेंगे ऐसे ही इंस्ट्रेक्शन्स देखने को मिलेंगे यहां पर आपके लिखा हुआ है तो यह रियल कोश्चन्स है तो इस पूरी वीडियो सीरिस को आप जरूर देखें और मेरे सारे वीडियो क्लासेज आप प्लेलिस्ट में जाके पूरे देखें डेफिरिली बहुत फाइदा हुआ अब देखें एक यह फिरिंदा ब्लेंक सा एक्नॉलेज आप करते हैं के वीडियो संपिस करते हैं इसको उसकी युसफुलनेंज को हम मानते हैं डी बंक का मतलब किसी चीज को रिवील कर देना, एडमिट, एडमिट एक अलग वर्ड है, किसी के कंट्रिव्यूशन को हम ऑफिसेली जब एकसेप्ट करते हैं, तो उसके लिए सही जो वर्ड होता है, एकनॉलिज, ठीक है, अब देखे, यहाँ पर, यहाँ पर मैं थोड़ा साब को ट्रिक बता रहा हूँ, कि उसके कंट्रिव्यूशन को उसने अकनॉलिज क्यों किया, यहाँ पर देखे, कीवर्ड आ रहा है, सबस्टेंसियल, सबस्टेंसियल का मतलब है, कि उसका यो कंट्रिवूशन था, वो काफी अच्छा था, काफी बड़े लेवल पर था, सबस्टेंसियल था, ठीक है, इसलिए यहाँ पर हम सेकेंट अप्शनम लगाएंगे, बिकॉस, ठीक है, तो आई अक्नॉलेच्ट इस कंट्रिवूशन तू माइ बुक बिकॉस इट वस सबस्टेंसियल, क्योंकि यह सबस्टेंसियल था, अच्छा था, मेजर था, ठीक है, सबस्टेंसियल का मतला होता है, कि अच्छी कॉंटिटी में होना, यह इंपोर्टेंट होना, तो इसलिए यहाँ पर फोर्थ आपका सही आंसर होगा, इस तरीके से इनको, यहाँ पर examiner actually क्या देखता है, यहाँ पर examiner देखता है कि कॉंटेक्स्ट के according किस तरीके से आप words, suitable words को आप यूज कर सकते हैं, ठीक है, I hope आपको यह अच्से तरीके से समझ में आया होगा, अब यहाँ पर देखिए, I am on leap from tomorrow, यहाँ पर जब आप leap की बात करते हैं, तो leap के साथ all word आता है, जैसे I am on leap today, म आयेंदी फॉर्म कौन सी लगाएंगे, देखें या तो आप बोल सकते हैं, I am going on leap from tomorrow, मैं कल से चुटी पर जा रहा हूँ, या going आप नहीं बोलना चाहते हैं, तो आप बोल सकते हैं, I am proceeding on leap from tomorrow, तो कि proceeding और going, इन दोनों का मतलब सेम ही होता है, तो proceeding आप यहाँ पर बोल सकते ह ठीक है, प्रोसीडिंग इसमें ए सही answer आपका होगा, मैं कल से चुटी पर जा रहा हूँ, अब देखें, ये एक again fill in the blanks का question है, और आपके जो rear exam होगा, उसमें question mix तरीके से आएंगे, एक question fill in the blanks का, फिर error का, फिरेडियम का इस तरीके से, तो सभी तरह के questions में इसमें आपक कर बाऊंगा, the members could not arrive at A regarding the issue, देखें, यहाँ पर keyword क्या है, यहाँ पर देखें, action है, policy है, consensus है, judgment है, देखें, यहाँ पर सबसे बड़ा keyword जो है, वो है members, यानि कई सारे लोग है, ठीक है, तो कई सारे जब लोग होते हैं, तो वो एक common decision पर पहुचने की कोशिश करते हैं, ठी decision पर पहुचने की कोशिश करते हैं, जिसको हम बोलते हैं, आम सहमती, जैसे चुनाब होते हैं, तो चुनाब में सारे लोग एक common consensus बन जाती है, कि इस व्यक्ति को बूट देना है, तो हजारों लोग, हजारों लोगों के बीच में एक आम सहमती बन जाती है, ठीक है, उसी को जो सही वर्ड होगा, वो होगा consensus, action, policy, judgment नहीं होगा, judgment एक particular विक्ति का होता है, ठीक है, तो और arrive के साथ इसमें action और policy वर्ड नहीं आ सकते, arrive एक्षन नहीं, ऐसे नहीं बोल सकते, किसी action पर पहुचना, action पर हम पहुचते नहीं है, action हम करते हैं, policy पर हम पहुचते नहीं है, policy को हम बनाते हैं, इस तरीके से आपको थोड़ा सा analytical तरीके से इन वर्ड को समझना पड़ेगा, consensus पर हम पहुचते हैं, आम सहमती पर हम पहुचते हैं, judgment हम निकालते हैं, तो यहां पर देखिए कितनी बारीगी से examiner आपकी यह वर्ड की knowledge है, यह context के according किस तरीके से किस वर् माइंड यंग माइंड वेक्स्प्लोर देर अबिलीटी, मतलब इस इंस्टिउशन का जो मिशन है, वो यंग माइंड की एबिलीटी जो है उसको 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 यूस करना है, अब देखिए, यहां पर सही वर्ड क्या हुगा, यहां पर देखे, किसी चीज को जब हम रि केमिस्ट्री में यह वर्ड यूज होता है कि एक्षिन हो रहा है या कोई भी एक्टिविटी हो रही है तो उसको और जादा उसको और जादा एन्हेंस कर देना तो यंग माइंड की जो कैपेविल्टी है वो उसको इस यह जो इस्टिटूशन है अपनी एउकेशन की मदद से उसको कैटलाइज करता है उसको इस्टिमूलेट करता है ठीक है तो कैटलाइज यहां पर सही वर्ड होगा बाकि कमबैट यह तो आर्मी में यूज होता है कैकल सर्कोलेट यह तो बालोजी के वर्ड तो कैटलाइज यहां पर कैटलाइज की यागही इस्टिमूलेट होता ठीक है तो और भी सही उता इसको उत्प्रेवर्च इसको हम हिंदी में बोलते है बतलब 가능静 किसीवी चीज को यह चीज कर देता है उसको इक्टमिक्राइज कर दे अपार यहां पर देखे यह स्पलिंग के क्कॉश्चन एक एक वर्ड होता है Lejak वहुत है है पर फिर सपारगेक्ष में लीगल कानूनी और ऐद तो इसका सः कोन सी होगी वह इसमां आई नहीं आएगा और एलगिवेटी मेट ये सैकंड वाली सपेलिंग सही है में लेजी टीमेड ये सपेलिंग है ँथी कि ये स्पेलिंग सुधिन सही है और पेसमे आपका अंसर होगा ते कि यह दिये इडियंस इस्ट कुष्क औप ईस घूट्ट के o कर दो होता है यानि एर्रेगुलर आप बोल सकते हैं और य zmichनel नहीं बोल सकते तो आप तो आप बोल सकते अन tasty मतलब मजबूति से नहीं बोन में जड़ी से के थोड़ा काम फिर जादा ठीक है रो ग दिया फिर सूरू कर दिया तो Un steady जो option है यह सही होगा यहाँ पर आपका fits and start का यह fits and start यह भी काफी बार आ चुका है मैंने CGL में भी देखा है यह और CHSL में भी कई बार देखा है fits and start और एक चीज़ ध्यान रखिए कि examiner जो options देता है वो बार बार चेंज करके देता है तो इसलिए इसका सही meaning आपको पता होना चाहिए तभी आप options में से सका meaning आप निकाल पाएंगे तो कि examiner क्या करता है कि ज़रूरी नहीं है कि यह option आए है last exam में तो इनी options को देख वे options को अलग तरीके से घुमा के थोड़ा सा देता है inholness देखे कैई meaning होते है inholness के idiom in phrases का है inholness का मतलब किसी चीज को control करना भी होता है लेकिन inholness का मतलब होता है कि अपनी duty के दोरान office में जब कोई विक्ति होता है तो इसको हम बोलते है inholness तो यहाँ पर इसका सही आंसर होगा in office control करना भी होता है इसका मतलब कई तरीके से यह word use होता है all agog देखे all का मतलब होता है पूरी तरीके से agog का मतलब होता है किसी विक्ति या वस्तू को जानने के लिए उससे मिलने के लिए बहुत ज़दा एक्छुक रहना curious ठीक है अब देखे यहाँ पर curious word नहीं दिया है लेकिन curious का equivalent यहाँ पर दिया है expectant बतलब जो उमीद कर रहा है किसी चीश को घटेत होने की तो expectant यहाँ पर आपका सही आंसर होगा मैंने भी बोला था आपसे कि examiner जो होता है यह जो option से इनको अलग-अलग तरीके से देता है अलग-अलग exam में अलग-अलग तरीके से देता है अब देखे gift of the gap यह भी काफी बार आचुका है gift of the gap का मतलब होता है बोलने की कला धारा प्रवहा बोलने की कला ठीक है gift of the gap तो धारा प्रभाव तो यहां पर दिया नहीं है देखिए मैंने अभी बताया था ना आपको जैसे यहां पर fluent भी option हो सकता था fluent लेकिन यहां पर fluent नहीं दिया है यहां पर दिया है eloquent तो इसका मतलब भी same ही होता है fluent ठीक है power of expression जिसका अच्छा होता है उसका हम बोलते हैं eloquent तो यह इसमें इसका सही answer हो जाएगा deceptive का मतलब है जो आपको धोका देता है embarrassing जो आपको assahaj feel करवाता है puzzling का मतलब कठेन होता है gift of the gap का मतलब होगा eloquent यह spelling के question है देखिए इस particular question में देखिए यह भी real question है और यह CPO एक्जाम में पूछा गया है इस question में देखिए अलग लग वर्ड दिये हैं normally एक ही वर्ड होता है लेकिन इसमें अलग लग वर्ड दिये हैं consent में actually ऐसा आता है तो यह गलत स्पेलिंग है corrugated जैसे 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 टीन की चादर होती है नालीदार उसको बोलते है corrugated corrugated डबल आ राता है यह गलत होगा आपका contractual चुल में इसमें यू इदार आना चाहिए और एदार आना चाहिए contractual यह भी गलत होगी इसका मतलब यह सही है S-C-I-E-N हाँ consentious यह स्पेलिंग सही है आपकी consentious मतलब जो महनत से परिस्वरम से काम करता है यह spelling इसमें आपकी सही है अब देखिए यह sentence improvement का एक question है आप pair of slippers is cheap nowadays देखिए slippers जो है यह plural noun है जैसे slippers होता है goggles होता है pants होता है ठीक है यह सारे जो words है यह plural है लेकिन यहाँ पर यहाँ पर real noun कौन सी है यहाँ पर real noun है pair और pair से पहले लगा है a इसका मतलब यह है singular ठीक है तो real noun singular से पहले singular ही verb है इसमें यह sentence जो है यह सही है और इसका answer होगा third no improvement यह इसका answer होगा काफी अच्छा यह question है ठीक है let's go for a walk do we देखे लेट्स के जो question tag बनते हैं वो shall we बनते हैं do we नहीं बनता shall we इसका सही answer होगा ठीक है आगे हम देखते हैं यह spot the error का question है I shake his hand when he arrived and when he left कौन से part में कलती है देखे यहाँ पर इसमें arrived याई वर्प की second form है और यहाँ पर भी वर्प की second form है इसका मतलब यह जो form है इसको आपको past में करना पड़ेगा यह वाला part गलत है इसमें तो इसमें answer क्या होगा इसमें third answer होगा आपका एक इसमेर आपका सब्सक्राइज तरी के से यह दूत है तो आगे जेखते हैं one who doesn't study without seriousness इसके लिए डिलेटांट एक वर्ड है डिलेटांट यह वर्ड है हिसकी spelling भी काफी important है तो इसका जो answer होगा वहोगा डिलेटांट देले टांते भी बोल सकते हैं इसको आप आप देखिए डाइग्रेस एक वर्ड होता है डाइग्रेस से यह वर्ड बना है डाइग्रेसिब ठीक है डाइग्रेसिब का मतलब होता है कि जो जो डिवियेट हो रहा है जो जो डारेक्ट पॉइंट की बात नहीं कर रहा है ठीक है तो यह इसका सही आंसर होगा इसमें है इसमें क्या पूछा जा रहा है इसमें इसमें भी सुनोनिम पूछा जा रहा है imperious, imperial मतलब राजाओं से सम्मंदित और राजा लोग कैसे होते हैं राजा लोग होते हैं, domineering अपना आधियपत्ते दूसरों पर जमाते हैं तो domineering इसका आंसर हो जाएगा कम commu commu pens, commu pens ये थुरा सा कठिन वर्ड है और इसका मतलब है बदला लेना ठीक है, इसको हम revenge पूलते है retribution इसका सही आंसर होगा retribution, काफी अच्छा है ये word है disconsolate का मतलब क्या है disconsolate का क्या पूछा है यहाँ पर apposite पूछा है आपसे देखिए apposite पूछा है, android पूछा है यहाँ पर disconsolate का मतलब होता है gloomy, unhappy ठीक है, तो unhappy का उल्टा क्या हो जाएगा, cheerful फोर्थ इसमें सही आंसर आपका होगा, ठीक है तो इस तरीके से कुछ इस्टुएंट से मेरे से बोला था कि 20 questions loom है तो इसलिए मैंने 20 questions इस वीडियो क्लास में लिये है आई होप आपको यह अच्छे लगे होंगे और यह questions सीपी ओ के लिए सीजेल के लिए, सीजेल के लिए, सीजेल के लिए इन सभी एक्जैम्स के लिए highly useful रहेंगे अगर यह questions अच्छे लगे हैं तो प्लीज इस वीडियो को आप लाइक करें शेयर करें और अपना कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स पर लिए मुझे मुझे बताएं तो इस वीडियो क्लास में इतना ही अब मैं आप से मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो क्लास में थैंक्यू